पर गौर की कीमते एक बार फिर से तेजी की और अग्रसर हो रही है वायदा में गौर की कीमते 11,000 के पार कारूबार करती दिखाई दी है विशेशग्यों के अनुसार इस बार गौर का उतपादन करीब 20-25 लाग बोरी होने का है जो गत वर्ष से करीब 43-50 फीजदी कम है गत वर्ष 50-60 लाग बोरी गौर का उतपादन हुआ था वही चालू सीजन में गौर की बोवाई के समय बारिश की गती वीदियां जादा देखने को मिली थी जिससे गौर की बोवाई नहीं हो पाई और इस बार गौर का उतपादन डिमांड की मुकाबले काफी कम रहेगा गौर की इंडेस्ट्रियल डिमांड निकल रही है जिससे गौर की कीमतों को एक सपोर्ट मिलता नजर आ रहा है मही मोतिलाल आस्वाल के वाईस प्रेसिडेंट अमिच सजजा के मुताबिक गौर गम की कीमते जब तक 9800 से 10,000 के उपर बनी वी है कीमतों में तेजी का रुजान जारी रहेगा गौर गम की कीमतों के लिए 10,500 और 10,800 एक एहम ब्रेकाउट लेवल है अमिच सजजा के मुताबिक गौर गम की कीमते अगर 11,200 के उपर निकलती है तो उपर में 12,000 तक के भी स्तर दिखा सकती है वही गौर सीड की कीमते अगर 6,200 की डेली क्लोसिंग दे देती है तो पैसर सो से चासर सो के स्तर देखने को मिल सकते है गौर गम और सीड की कीमतों में तेजी का रुख अभी जारी रह सकता है अमित सर्जेजा के मुताबिक गौर गम की कीमतों में 10,000 या फिर 10,100 के स्तर पर और गौर सीड में 5,900 के स्तर पर खरीदारी करके चला जा सकता है वी रिपोर्ट, Market Times TV